Hello friend, welcome to our channel CS Engineering Gyan. आज के tutorial में हम लोग देखेंगे relation operator. So relation operator design करने के आप देव C++ को ओपन कर लीजिए एंड ओपन करने के बाद आप डायरेक्ट यहाँ पर लिखिए include iostream iostream then using namespace std ये आप राइट अप कर देंगे। Then int main. Now सबसे पहले आप इंटीजर a equal to एक वेरिएबल ले लीजिए 4 एंड सेकंड वेरिएबल आप डिफाइन कर दीजिए integer b equal to 6। Now अब आप यहाँ पर राइट अप कर दीजिए सी आउट। सो सबसे पहला हम लोग रिलेशन operator लिखते हैं, ब्रैकेट में आप लिखिएगा क्योंकि कोई कंडीशन आपको रॉन्ग ना हो। A is greater than B आपने लिखा है, तो अगर ये कंडीशन ट्रू होगी सेव कर दीजिएगा आप। सेव आपको करना है रिलेशन डॉट सी पी पी से आप सेव कर लीजिए इसको। कंपाइल आप करेंगे, कंपाइल प्रॉपरली हो चुका है, रन आप करेंगे तो इस कंडीशन में ये जीरो रिटर्न करेगा क्योंकि आपका ए ग्रेटर नहीं है बी से। देखिए ए ग्रेटर नहीं है। हाँ, अगर इसी को आप दूसरी कंडीशन में राइट अप करेंगे, सो मैं यहाँ पर स्लैश एन ले लेते हैं हम लोग नेक्स्ट लाइन के लिए। यहाँ पर आप सी आउट, अगर इसी को आप सेकेंड वे में लिखते हैं कि ए इज, ब्रैकेट में ही लिखते हैं a is less than B, तो उस कंडीशन में ये आपका रिटर्न करेगा ट्रू। देखिए वन रिटर्न कर देगा ये आउटपुट में। सेव किया आपने, रन किया आपने, तो यहाँ पर देखिए वन आ चुका है आपका आउटपुट, तो ये वन आपको रिटर्न कर देगा ये अगर ये कंडीशन आपकी ट्रू रहेगी। नेक्स्ट है आपका रिलेशन operator. नेक्स्ट operator होता है आपका रिलेशनल में ही इक्वल टू की कंडीशन चेक करना है। तो सी आउट अगर हम यहाँ पर लिखते हैं a equal to equal to b, equal to ये प्रॉपर इक्वल टू है, ये असाइनमेंट operator तो आपका सिंपल इक्वल टू होता है, बट डबल इक्वल टू का मीनिंग है ये प्रॉपर चेक करा है कि दोनों वैल्यू सेम है या नहीं है। अगर सेम नहीं है तो उस कंडीशन में जीरो देगा, अदरवाइज ये वन देगा। तो अभी तो जीरो देगा क्योंकि दोनों वैल्यू सेम नहीं है। अगर हम वैल्यू दोनों सेम कर देते हैं, यहाँ पर भी हम फोर कर देते हैं, सेव आप करेंगे, देन कंपाइल करेंगे इसको एंड रन करेंगे आप, तो देखिए यहाँ पर ये वन रिटर्न कर रहा है आपका आउटपुट में। तो ये आपका सेम वैल्यू के लिए जो है वो वैल्यू रिटर्न करता है। सो नेक्स्ट आपका ये है। इसके बाद भी आपके पास अदर रिलेशन operator है, तो हम लोग चेक करते हैं उसको। Now next relation operator हम लोग चेक करेंगे C out not equal to.
सो, आपने लिखा a is not equal to b, not equal to b. तो अगर ए बी के इक्वल नहीं है, कंडीशन ट्रू है, तो उस कंडीशन में आपका रिटर्न करेगा वन, अदरवाइज आपका जीरो। तो इस कंडीशन में ये रिटर्न करेगा वन। कंपाइल करिए आप, कंपाइल करेंगे, सॉरी यहाँ पर सेमीकॉलन नहीं लगा हुआ मेरा, सेव किया मैंने इसको एंड कंपाइल किया इसको, तो आप देखिए कंपाइल हो चुका है। रन करेंगे आप तो ये रिटर्न कर देगा वन, क्योंकि ए बी के इक्वल नहीं है। तो ये भी आपका एक relational operator है। ऐसे ही आपके बहुत सारे operator हैं, less than equal to, greater than equal to, less than equal to, greater than, less than, ये सारी कंडीशन आपके relational operator में आती है। Thank you friend.